भारतिय सभ्यता में रिशी केश एक महत्वपूर्ण स्थल है, जहां प्राचीन धार्मिक और आध्यात्मिक परंपराओं का समनवय होता है। यहां नदी, पहाड और ध्यान का वातावरण एकत्रित होते हैं, जो इसे एक अध्वितीय स्थल बनाते हैं। यहां की प्राकृतिक सौंदर्यता और आध्यात्मिक वातावरण ने इसे आध्यात्मिक उत्थान का केंद्र बनाया है। रिशिकेश के आसपास के पहाडों की सुन्दर्ता, गंगा का स्नान और संतों के ध्यानारण्य इसे एक आध्यात्मिक धारा का केंद्र बनाते हैं रिशिकेश का इतिहास धार्मिक और आध्यात्मिक उद्धीपकों से भरा हुआ है वहां के मंदिर, गुरुकुल और आश्रमों में प्राचीन वेदान्तिक सिध्धान्तों की धारा अब भी जीवित है रिशी केश में आध्यात्मिक्ता का महत्व अत्यधिक है यहां के आश्रमों में लोगध्यान और प्रार्थना में लगे रहते हैं जो आत्मा के साथ संपर्क स्थापित करते हैं यहां के प्रमुखा अध्यात्मिक स्थलों में गंगा के किनारे बसे आश्रम, तपोवन, वेदिक पाठशाला और योग अभ्यास केंद्र शामिल है रिशी केश में अनेक आध्यात्मिक और सांस्कृतिक त्योहार मनाए जाते हैं जैसे महाशिवरात्री और गंगा दशहरा यह त्योहार आत्मा की शुद्धता और सामूहिक उत्साह को बढ़ाते हैं रिशी केश में आध्यात्मिक यात्रा का महत्व अत्यधिक है यहानके संथ, महात्मा और गुरुों के संग से यात्री आत्मा की खोज में लगे रहते हैं रिशिकेश में राफ्टिंग और केम्पिंग दोनों ही अध्विती अनुभव हैं राफ्टिंग में आप नदी के तड़ पर तेजी से बेहते पानी का मजा ले सकते हैं जबकि कैम्पिंग में आप प्राकृतिक सुंदरता के बीच शान्ती और स्थिरता का अनुभव कर सकते हैं। चाहे आप एक नए साहसिक अनुभव की तलाश में हो या फिर कुछ शान्ती की तलाश में, रिशीकेश में आपको दोनों ही मिलेंगे। रिशीकेश के आध्यात्मिक शिक्षाकेंद्र, जो योग, आयूरवेद और वेदांत के क्षेत्र में एक प्रमुक स्थान है, विश्व भर से लोगों को आकर्शित करता है। यहां लोग आते हैं ताकि वे आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त कर सकें। साथ ही योग और आयूरवेद के अध्यवितिय गहराईयों को समझ सकें। गंगा आरती रिशीकेश में हर शाम की जाती है। यह अनुष्ठान गंगा के किनारे पर उसकी पवित्रता को याद करता है और उसके धार्मिक महत्व को बढ़ावा देता है। लोग इसे भक्ती और आस्था के साथ देखते हैं और आरती के समय आत्मियता का अनुभव करते हैं।